दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हो घर की कंस्ट्रक्शन, वह भी शुरू से लेकर लास्ट तक। मतलब साथियों, अगर आप नया घर बना रहे हैं या घर बनाना सीखना चाहते हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि घर बनाते समय हमें कौन सा काम किस किस समय पर करना चाहिए, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। मैं आपसे पक्का प्रॉमिस करता हूं कि आज का यह वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम आता है घर का प्लान, यानी कि घर का नक्शा। तो साथियों, घर का प्लान आपको पहले ही बनवा लेना है किसी आर्किटेक्ट या फिर किसी इंजीनियर से। आप ध्यान रखें कि घर का प्लान आपको पहले से बनवा कर रखना है ताकि आपको कोई भी चेंजेस करने हो तो वह पहले ही करवा ले। मतलब आपको अपने हिसाब से रिवीजन वगैरह पहले से ही करवा के रखना है। जब आपका सेटिस्फेक्शन हो जाए तभी आप अपने घर की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करें। अब नेक्स्ट स्टेप आता है आपका ड्राइंग्स वगैरह कंप्लीट होने के बाद प्लॉट क्लीनिंग का। साथियों, जिस भी प्लॉट या फिर जमीन पर आपको घर का निर्माण कराना है तो सबसे पहले उसको आपको अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है, यानी कि आपको प्लॉट की साफ सफाई करवा लेनी है। उसी के बाद आप आगे बढ़े। नेक्स्ट स्टेप आता है आपका लेआउट। जी हाँ दोस्तों, लेआउट आपका वही इंजीनियर करता है जिससे आपने ड्राइंग या फिर घर का नक्शा बनवाया है। साथियों, मैं हमेशा से आपको बोलता हूं कि इसमें आपका 20 से तीस हजार रुपए तो जरूर खर्च होगा, पर इसका आपको यह फायदा होगा, it means इसमें आपकी सिरदर्दी भी नहीं रहती। आप ठेकेदार या फिर मिस्त्री के भरोसे काम को छोड़ देंगे तो उसमें बाद में आपको पता चलेगा गलतियों के बारे में, मतलब आपका लाखों रुपए तो वैसे ही बर्बाद हो जाता है। इसलिए आप घर बनाते हुए किसी civil engineer से कंसल्ट जरूर करें और civil engineer की विजिट समय समय पर कराते रहे। अब नेक्स्ट स्टेप आता है लेआउट के बाद एक्सकवेशन, यानी कि फुटिंग या फाउंडेशन के लिए खुदाई। साथियों, आप एक्सकवेशन मैनुअली भी करा सकते हो या फिर जेसीबी मशीन से भी करा सकते हैं। मैनुअली कराने का यह फायदा होता है कि आपको जितना एक्चुअल साइज चाहिए होता है आप उतना ही एक्सकवेशन आसानी से करा सकते हैं, और जेसीबी वगैरह से समय तो कम लगता ही है, साथ ही खर्च भी कम आता है। और अगर आपको प्रॉपर एक्चुअल साइज एक्सकवेशन कराना है तो आपको मैनुअली कराना चाहिए, यानी कि उसमें आपको जितना साइज चाहिएगा उतना ही आपको प्रॉपर एक्सकवेशन करा के उतना साइज मिल जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप आता है पीसीसी। साथियों, आप ध्यान रखिए कि पीसीसी आप एम टेन ग्रेड डालें, यानी कि जिसमें आपका एक तीन छह रेशो रहेगा, जिसमें एक पार्ट सीमेंट, तीन पार्ट सैंड और छह पार्ट एग्रीगेट यानी कि गिट्टी के रहेंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है कॉलम और फुटिंग की मार्किंग। जी हाँ दोस्तों, पीसीसी करने के कम से कम 10 से 12 घंटे के बाद आपको कॉलम और फुटिंग की मार्किंग कर देनी चाहिए। उसके बाद आप फुटिंग का जाल बांध दें और फिर उस पर आप कॉलम को खड़ा कर ले। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, कुछ इसी तरीके से आपको प्रॉपर अच्छी तरह से सपोर्ट देकर ही कॉलम को बिल्कुल सीधा वर्टिकल पोजीशन पे खड़ा करना है।
ताकि आपका कॉलम इधर से उधर न जाए। इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना है। और साथियों, फुटिंग की बात करें तो नॉर्मल घरों में आपको ट्रेपिजॉइड फुटिंग का ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इस फुटिंग की लोड बेयरिंग कैपेसिटी अच्छी होती है as per compare to simple footing. अब इन सब के बाद हमारा अगला स्टेप आता है फुटिंग की कास्टिंग करना। जी हाँ दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि फुटिंग की कास्टिंग एम ट्वेंटी के कम ग्रेड से तो बिल्कुल नहीं करनी है। आप एम ट्वेंटी ग्रेड से कर सकते हो, जिसमें आपका एक डेढ़ तीन का रेशो रहेगा, यानी कि जिसमें एक पार्ट सीमेंट का रहेगा, डेढ़ पार्ट सैंड और तीन पार्ट एग्रीगेट यानी कि गिट्टी का रहेगा। और फुटिंग कास्टिंग करते समय आपको ध्यान रखना है कि प्रॉपर अच्छी तरीके से वाइब्रेटर का यूज भी किया जाए। अब फुटिंग तक का काम होने के बाद हमारा अगला स्टेप आता है पेडिस्टल कॉलम, यानी कि पेडिस्टल कॉलम की हमें कास्टिंग करनी होती है। फिर उसके बाद हमें बैकफिलिंग का काम करना होता है। दोस्तों ध्यान रखिए कि बैकफिलिंग करते हुए आपको प्रॉपर वाइब्रेटर मशीन का यूज करना है, या आप उसमें पानी छोड़ दे, और पानी आपको तब तक छोड़ना है जब तक कि सोयल अच्छी तरह से सेटल न हो, ताकि इन फ्यूचर घर में कोई भी क्रैक्स न आए। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है brick work up to plinth beam. साथियों, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि कुछ इस तरह से हमें प्लिंथ बीम डालने से पहले वहां पर ब्रिक वर्क करना होता है। तो कुछ जगह पर ऐसा भी होता है कि लोग ब्रिक वर्क नहीं करते, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप प्लिंथ बीम के नीचे ब्रिक वर्क जरूर करें। फिर इसके बाद हमारा अगला स्टेप आता है प्लिंथ बीम की सरिया बंधाई। साथियों, आपको ध्यान रखना है कि जैसे जैसे आपकी ड्राइंग्स में दिया हुआ है कि वैसे वैसे ही सरिया जरूर बंधे। आपका टॉप एंड बॉटम का सरिया बिल्कुल प्रॉपर ड्राइंग के अकॉर्डिंग होना चाहिए। साथ ही आपकी रिंग्स भी ड्राइंग के अकॉर्डिंग होना चाहिए, यानी कि आपकी रिंग की स्पेसिंग जो भी ड्राइंग में दी हुई है वह ध्यान रखिए। और ध्यान रखिए कि सभी रिंग की हुक अल्टरनेट करके होनी चाहिए, यानी कि एक हुक एक साइड रहेगी तो अगली हुक दूसरी साइड रहेगी। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि प्लिंथ बीम के समय पर आप किसी civil engineer से विजिट जरूर कराएं, ताकि गलती की कोई भी गुंजाइश न हो। अब इसके बाद हमारा अगला काम आता है प्लिंथ बीम की शटरिंग करना। दोस्तों ध्यान रखिए कि प्लिंथ बीम की शटरिंग प्रॉपर लाइन लेंथ में हो और उसकी विड्थ भी प्रॉपर हो, क्योंकि जैसा ही आप शटरिंग को शेप देंगे वैसा ही आपका प्लिंथ बीम बनकर निकलेगा। इसलिए आप प्लिंथ बीम की शटरिंग करते समय प्रॉपर लाइन लेंथ का जरूर ध्यान रखें। अब इसके बाद हमारा अगला काम आता है प्लिंथ बीम की कास्टिंग करना, यानी कि प्लिंथ बीम की ढलाई। तो दोस्तों ध्यान रखिए कि प्लिंथ बीम कास्टिंग करते समय आपको प्रॉपर अच्छे तरीके से वाइब्रेटर का यूज करना है। वाइब्रेटर आप कंटिन्यू यूज करें, क्योंकि इससे आपकी प्लिंथ बीम मजबूत होती है और हनीकॉम्ब भी नहीं निकलते, इसलिए प्रॉपर अच्छे ढंग से वाइब्रेटर का यूज करते रहे। और प्लिंथ बीम में भी आपको एम ट्वेंटी से कम ग्रेड का रेशो यूज नहीं करना है। इस बात का भी जरूर ध्यान रखें कि एम ट्वेंटी से ज्यादा तो कर सकते हैं आप, लेकिन एम ट्वेंटी से कम का बिल्कुल नहीं। इसके बाद हमारा अगला स्टेप आता है सैंड, सोयल या फिर मोरम की फिलिंग करना। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो कि प्लिंथ बीम के बीच में जो यह खाली जगह होती है, इसमें हमें या तो हम सैंड फिलिंग करते हैं या सोयल फिलिंग करते हैं या फिर मोरम फिलिंग करते हैं। अब अगला स्टेप आता है brick work up to DPC level.
यानी कि हमें डीपीसी लेवल तक का ब्रिक वर्क करना होता है। इन सब के बाद हमारा अगला स्टेप आता है डीपीसी को प्रोवाइड करना। दोस्तों, अगर आपने अपने घर में डीपीसी को दिया है तो आपके घर में कभी भी सीलन नहीं आएगी। जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हो, कुछ इस तरह से आपकी दीवार खराब नहीं होगी और आपका पेंट या प्लास्टर सुरक्षित बना रहेगा। अब दोस्तों, बहुत सारे लोगों का यह क्वेश्चन रहता है कि डीपीसी किस लेवल पर देनी चाहिए। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि आपको डीपीसी हमेशा जो भी आपका फिनिशिंग फ्लोर लेवल रहेगा ठीक उससे दो इंच ऊपर देनी चाहिए, यानी कि जो आपका फिनिशिंग फ्लोर लेवल होगा उससे दो इंच ऊपर ही आप डीपीसी प्रोवाइड करें। फिर इसके बाद हमारा अगला स्टेप आता है कॉलम कास्टिंग करना, यानी कि कॉलम की ढलाई। दोस्तों, कॉलम की कास्टिंग करने से पहले आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि आपका प्रॉपर अच्छी तरह से शटरिंग किया गया हो, यानी कि आपका शटरिंग या तो स्टील फ्रेम हो या फिर प्लाईबोर्ड का हो। ऐसे नहीं कि आपको इधर उधर फट्टा वगैरह लगाकर आप उसकी कास्टिंग कर दे, ऐसा बिल्कुल गलत है। आपको ध्यान रखना है कि लोहे के फर्मे से या प्लाईबोर्ड के फर्मे से ही कॉलम की कास्टिंग करनी है। और कॉलम भरते समय आपको प्रॉपर अच्छी तरीके से वाइब्रेटर का यूज करना है। और लास्ट में आपको प्लम्बोब की सहायता से यह भी चेक कर लेना है कि आपका कॉलम वर्टिकली बिल्कुल सीधा हो। अब दोस्तों, एक क्वेश्चन यह आता है कि पहले कॉलम भरे यानी कि कॉलम की कास्टिंग करे या फिर ब्रिक वर्क करे। तो दोस्तों, आप दोनों तरह से काम कर सकते हो, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहले कॉलम की कास्टिंग करें, उसके बाद ही आप ब्रिक वर्क का काम करें। इससे आपकी कंस्ट्रक्शन की स्पीड बढ़ जाती है। और हमने भी इस वीडियो में कुछ ऐसे ही समझाया है कि पहले हम स्लेब लेवल तक के कॉलम को कास्ट कर लेते हैं, फिर हम वापस ब्रिक वर्क का काम करेंगे। दोस्तों, एक और जरूरी बात आपको ध्यान रखना है कि कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने से एंड तक आपको क्यूरिंग तो हर रोज करनी ही पड़ती है। वो कैसे, मान लीजिए आपको फुटिंग कास्टिंग की है आपने तो क्यूरिंग करनी है, आपने प्लिंथ बीम की कास्टिंग की तो भी क्यूरिंग करनी है, कोई भी ब्रिक वर्क किया तो भी उसके नेक्स्ट डे क्यूरिंग करनी होती है। तो इसलिए आपको प्रॉपर अच्छे तरह से क्यूरिंग जरूर करते रहना चाहिए, वह भी डेली। और अगर आप गर्मियों के मौसम में हैं तो आपको कम से कम तीन से चार या फिर पांच बार भी क्यूरिंग करनी चाहिए। और अगर आप सर्दियों के मौसम में हैं तो कम से कम दो या तीन बार क्यूरिंग जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो दोस्तों, कॉलम कास्टिंग करने के बाद कुछ लोग तो छत ढलाई का काम स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हम लोग छत की ढलाई का काम नहीं करेंगे, हम वापस ब्रिक वर्क का काम स्टार्ट करेंगे। इससे आपका समय कम लगेगा। तो नेक्स्ट स्टेप आता है हमारा brick work up to sill band, यानी कि हमें जो अब ब्रिक वर्क करना है वह हमारा सिल लेवल तक रहेगा, यानी कि जो हमारा खिड़की का बॉटम होता है वहां तक हमें अब ब्रिक वर्क करना है। उसके बाद अगला स्टेप आता है हमारा सिल बैंड, यानी कि हमें सभी दीवारों पर जैसे आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से सिल बैंड देना चाहिए। सिल बैंड देने का यह फायदा होता है कि मान लीजिए अगर आपकी दीवार में कहीं पर कोई क्रैक्स आए भी तो वह ऊपर तक नहीं पहुंच पाएगा, वह क्रैक नीचे ही रहेगा और फिर आप उसको वापस उतने ही एरिया को रिपेयर कर सकते हैं। इसलिए आपको सिल बैंड जरूर प्रोवाइड करना चाहिए। फिर इसके बाद हमारा अगला स्टेप आता है brick work up to lintel beam, यानी कि जो हमारा खिड़की या दरवाजे का टॉप रहेगा उस तक हमें ब्रिक वर्क करना चाहिए। और फिर नेक्स्ट स्टेप आता है लिंटल बीम। फिर हमें इसके ऊपर चारों दीवारों पर, यानी कि चारों साइड में हमें सभी दीवारों पर हमें लिंटल बीम प्रोवाइड करना चाहिए। फिर इसके बाद आता है हमारा brick work up to slab level, यानी कि जो हमारा स्लेब लेवल रहेगा, अब हमारा ब्रिक वर्क वहां तक हमको कंप्लीट कर लेना है। इन सब के बाद हमें काम करना होता है स्टेयर केस का, और जब आपका स्टेयर केस का काम फिनिश हो जाए तो फिर हमारा काम आता है स्लेब शटरिंग। अब आप स्लेब की शटरिंग की तैयारी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखें कि स्लेब शटरिंग करते हुए शटरिंग में बहुत ज़्यादा गैप नहीं छोड़ना है। अगर आप वहां पर ज़्यादा गैप छोड़ देंगे तो वहां से कंक्रीट नीचे गिरने लगेगा, इससे आपकी छत की फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। और दूसरा आपको यह भी ध्यान रखना है कि आपकी शटरिंग का लेवल बिल्कुल सही हो। और शटरिंग कंप्लीट होने के बाद आप छत में सरिया बनाई का काम स्टार्ट कर सकते हैं, यानी कि आपको सरिये को प्रॉपर डिजाइन से अच्छी तरह से बाइंडिंग कराना होगा। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि इस समय पर आप किसी civil engineer से विजिट जरूर कराएं, ताकि वह इस समय पर आपकी एक तो स्लैब शटरिंग को भी चेक कर सकता है, दूसरा वह आपका प्रॉपर अच्छी तरीके से सरिये की चेकिंग कर लेगा, यानी कि आपका स्लैब में कैसे कैसे सरिया बांधना है वह भी चेक कर लेगा और बीम वगैरह का सरिया भी अच्छी तरह से चेक कर लेगा। इसलिए आप किसी civil engineer से विजिट जरूर कराएं। अब शटरिंग वर्क और स्टील वर्क को कंप्लीट होने के बाद ही हमें काम स्टार्ट करना चाहिए इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग वर्क का। साथियों ध्यान रखें कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग वर्क आपको अच्छी तरीके से कराना चाहिए और उसको सभी पाइप्स को अच्छी तरह से बाइंडिंग वायर से उनको बांध ले, ताकि वह छत ढलाई के समय इधर उधर न खिसके। और वैसे ही आपको जो आपके फैन बॉक्स या कंसील्ड बॉक्स वगैरह रहेंगे उनको भी अच्छी तरह से बांध ले और उनमें अच्छी तरह से उनको साइड से टेपिंग कर ले, ताकि उनमें कंक्रीट न घुसे। अब नेक्स्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेप आता है आपका छत ढलाई यानी कि स्लैब कास्टिंग। दोस्तों स्लैब कास्टिंग के समय आपको ध्यान रखना है कि आपका एक तो प्रॉपर अच्छे ढंग से वाइब्रेटर का यूज किया जाए। आपको वाइब्रेटर का अच्छी तरह से यूज करना है आपकी छत में भी, और जो भी बीम्स वगैरह है उन सभी में आपको वाइब्रेटर का यूज करना है। दूसरा, आपका कंक्रीट अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए, इस बात का भी आपको जरूर ध्यान रखना है, यानी कि जो आपका कंक्रीट बनेगा वह अच्छी तरह से मिक्स होकर ही ऊपर आना चाहिए। छत ढलाई करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है स्लैब की क्योरिंग करना। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि छत ढलाई के अगले दिन ही आपको छत के ऊपर छोटी छोटी सी क्यारी वगैरह बनाकर उसमें पानी भरकर छोड़ देना चाहिए और आपको वह कम से कम 14 से 15 दिनों तक डेली वहां पर क्यूरिंग करनी है, यानी कि आपको 14 से 15 दिनों तक पानी भरकर छोड़कर रखना है ताकि छत अच्छी तरह से मजबूत हो जाए। अब स्लैब का काम खत्म होने के बाद हमारा अगला काम आता है प्लम्बिंग का।
तो प्लम्बिंग फिटिंग जो भी आपकी होगी बाथरूम में या किचन में या फिर टॉयलेट्स वगैरह में, सभी जगह पर आपको अच्छे प्लम्बर से ही फिटिंग करानी है ताकि इन फ्यूचर पाइप्स वगैरह में किसी भी तरह का लीकेज आपको न आए। आप ध्यान रखें कि किसी अच्छे प्लम्बर से ही काम कराए, नहीं तो बाद में बहुत लॉस उठाना पड़ सकता है। ठीक इसी के साथ या फिर इसके बाद आप इलेक्ट्रिकल का काम करा सकते हैं, यानी कि आपकी सभी दीवार पर जो भी आपको पाइप फिक्स करने होते हैं या फिर लाइट वगैरह के बॉक्स लगाने होते हैं तो वह आप सब फिक्स कर सकते हो। इन्हीं के साथ साथ आप ऊपर ममटी और पैरापिट का काम भी करा सकते हो। इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग का काम होने के बाद आप अपने घर में कच्चा फर्श यानी कि फ्लोर की पीसीसी भी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट स्टेप आता है आपका आउटर प्लास्टर वर्क। इन सभी कामों के बाद आप आउटर के दीवारों पर प्लास्टर का काम स्टार्ट कर सकते हो। और फिर अगला स्टेप आता है आपका इनर प्लास्टर वर्क। फिर आप इनर में यानी कि अंदर की सभी दीवारों पर प्लास्टर का काम करा सकते हैं। तो साथियों यहाँ तक तो हुआ आपका स्ट्रक्चर वर्क कंप्लीट। अब बात करते हैं आपके फिनिशिंग वर्क की। अब प्लास्टर का काम कंप्लीट होने के बाद आता है आपका फ्लोरिंग या फिर टाइल्स या पत्थर का काम। मतलब दोस्तों अब आपको घर में जहां कहीं भी टाइल्स, पत्थर या फिर फ्लोरिंग या मार्बल्स वगैरह का काम कराना है तो आप वह काम करा सकते हैं। इन सभी कामों के बाद अगला स्टेप आता है हमारा वुडन वर्क, यानी कि आपको खिड़की दरवाजा वगैरह या फिर कोई भी फर्नीचर वर्क का काम कराना हो तो वह हम करा सकते हैं। इन सभी कामों के बाद हमारा अगला स्टेप आता है रेलिंग्स वगैरह का काम, यानी कि स्टेयरकेस वगैरह की रेलिंग या फिर पैरापिट वाल की रेलिंग या खिड़की दरवाजों के फ्रेम्स वगैरह, इन सभी कामों को हम कंप्लीट करा सकते हैं। अब आता है हमारा रिपेयर या मेंटेनेंस वर्क, यानी कि घर बनाते समय हमारा कोई भी रिपेयर या फिर मेंटेनेंस का काम है तो उसको आप कंप्लीट करा सकते हो। अब सभी तरह के काम कंप्लीट होने के बाद हमारा सबसे लास्ट में आता है पुट्टी और पेंट वर्क। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि हमारे घर में कोई भी काम नहीं रहे, सभी तरह के काम कंप्लीट होने के बाद ही आपको पुट्टी और पेंट का काम स्टार्ट करना है। और इसमें आप पहले दो कोट पुट्टी के करें और उसके बाद ही आप पेंट का अप्लाई करें। दोस्तों ध्यान रखें कि पुट्टी और पेंट आपको किसी अच्छी कंपनी का ही यूज करना है, क्योंकि अच्छी कंपनी का पेंट लॉन्ग टाइम ड्यूरेबल रहता है और साथ ही घर की मजबूती के साथ साथ घर सुंदर भी दिखाई देता है। और पेंट का काम कंप्लीट होने के बाद फिर आपका एक लास्ट स्टेप आता है, वह है डोर और विंडो को क्लीन करना। यानी कि जब आपका पेंट का काम कंप्लीट हो जाए तो आपको सभी अपने खिड़की और दरवाजों को एक बार अच्छी तरीके से उनको साफ कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार पेंट के छोटे छोटे धब्बे, दाग धब्बे रह जाते हैं। इस वजह से आपको अच्छी तरह से डोर और विंडो को क्लीन कर लेना है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको वीडियो कैसी लगी तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और मेरी आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में एक और नई वीडियो लेक्चर के साथ। तब तक दोस्तों आप सबको मेरा नमस्कार और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।